नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar study waves. तो चलिए दोस्तों, विश्व भूगोल के अंतर्गत अब हम पढ़ने वाले हैं ज्वालामुखी के बारे में। ज्वालामुखी क्या होती है, ज्वालामुखी के अंतर्गत कौन-कौन से जो पदार्थ है वो शामिल है, उसके बाद हम देखेंगे कितने प्रकार की ज्वालामुखी और जो बहुत सारी आकृतियाँ होती है जिसके कारण मतलब जो ज्वालामुखी होती है जिसके कारण वो बनती है, तो वो सारी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे जानने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले ज्वालामुखी क्या होती है। जैसे कि आपके सामने ये चित्र दिख रहा है, देखिए ये जो पर्वत के आकार का चित्र दिख रहा है, यहाँ पे एक छिद्र आपको देखने को मिल रहा है और नीचे आपको देखिए गर्म तपता हुआ एक पदार्थ है, पदार्थ को बोला जाता है मेगमा। अब मेगमा जो होता है देखिए यहाँ पे अंदर की ओर अगर देखें तो मेगमा, और बाहर निकल कर अगर बात करें तो यहाँ पे वो बन जाता है क्या, लावा। तो हम ज्वालामुखी एक बोल सकते हैं कि धरातल पर, या फिर हम बोल सकते हैं एक छिद्र है या विवर है जिसके माध्यम से हमको क्या क्या निकलते हुए दिखता है, लावा, राख, गैस, जलवाष्प, ये सारी चीज़ें यहाँ से निकलती है या उद्गार होता है। तो इस स्थिति को, इस प्रकार की जो आकृति बनती है या फिर जो स्थिति होती है उसको क्या बोला जाता है, ज्वालामुखी बोला जाता है। सिंपल हम बोल सकते हैं ज्वालामुखी वह विवर या छिद्र होता है जिससे लावा, राख, गैस व जलवाष्प का उद्गार होता है। और यहाँ पे अगर देखें तो ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत पृथ्वी के आंतरिक भाग में हमको क्या देखने को मिलता है, मेगमा। मेगमा आप देख सकते हैं नीचे, और साथ में गैस। तो गैस और मेगमा के उत्पन्न होने से लेकर भूपटल के नीचे व ऊपर लावा के प्रकट होने तथा शीतल व ठोस होने की समस्त जो प्रक्रिया होती है वो ज्वालामुखी के अंतर्गत शामिल की जाती है। मतलब यहाँ मेगमा जो गैस और मेगमा जो धरातल पर है इससे लेकर बाहर निकलने तक की जो लावा तक की जो प्रक्रिया है और ठंडा होने तक की जो प्रक्रिया है वो कहलाती है ज्वालामुखी। तो ये सारी प्रक्रिया किसके अंतर्गत शामिल है, ज्वालामुखी के अंतर्गत। लावा का यह उद्गार क्या होता है, केंद्रीय विस्फोटक के रूप में यहाँ देख सकते हैं हम, केंद्रीय विस्फोटक के रूप में दरारी उद्भेदन के रूप में हो सकता है। मतलब या तो केंद्रीय विस्फोटक के रूप में हो सकता है या दरारी उद्भेदन के रूप में हो सकता है। यहाँ पे हमने बात करी मेगमा में सिलिका की मात्रा क्या होती है, अधिक होने के कारण यहाँ विस्फोट जो होता है ज्वालामुखी में विस्फोट उद्गार देखे जाते हैं, और जबकि अगर सिलिका की मात्रा कम होती है तो उद्गार प्राय शांत होते हैं। तो सिंपल हम समझ सकते हैं अगर मेगमा में सिलिकी, सिलिका की मात्रा अधिक होती है, सिलिका मतलब एसआई, इसकी मात्रा अधिक होती है तो क्या होता है, उद्गार अधिक होते हैं, मतलब यहाँ पे जो है विस्फोट अधिक देखे जाते हैं। परंतु सिलिका की मात्रा कम होती है तो यहाँ पे उद्गार प्राय शांत रूप में देखे जा सकते हैं। वर्तमान की बात करते हैं तो वर्तमान समय में मेगमा व लावा एवं जो आग्नेय शैल है, आग्नेय शैल हमने चट्टान पढ़े थे, चट्टान को ही शैल बोला जाता है। जो आग्नेय शैल होती है वो यहाँ ज्वालामुखी के कारण ही सबसे प्रमुख रूप से बनती है, तो प्राथमिक चट्टान उनको बोला जाता है। तो यहाँ बोली जा रही है बात, जैसे जो वर्तमान है, वर्तमान समय में मैग्मा तथा लावा एवं आग्नेय जो शैल होती है उसका वर्गीकरण क्या होता है, रासायनिक व खनिज संगठन के आधार पर किया जाता है।
इसके अलावा खनिजों को हल्के रंग व गहरे रंग की दो अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया जा सकता है। हल्के रंग के खनिजों का जो है फेल्सिक एवं गहरे रंग के खनिजों को मैफिक कहा जाता है। तो यहाँ सिंपल रूप से देख सकते हैं, एक तो कहा जाता है हल्के रंग के खनिजों को फेल्सिक और गहरे रंग के खनिजों को क्या कहा जाता है, मैफिक कहा जाता है। तो ये दोनों चीज़ आप ध्यान में रख सकते हैं। फेल्सिक समूह में सिलिका प्रधान खनिज, क्वार्ट्ज तथा जो फेल्सपार होते हैं उनकी प्रमुखता देखी जा सकती है तथा मैफिक में मैग्नीशियम व लोह तत्व की अधिकता देखी जा सकती है। इसके अलावा कुछ और चीज़ें होती है, जैसे फेल्सिक व मैफिक के मध्यस्थ अगर देखें तो इसके गुणों वाले जो खनिज हैं उनको अल्ट्रामैफिक बोला जाता है। मतलब अगर फेल्सिक और मैफिक दोनों गुणों का सम्मिश्रण कर दिया जाए कहीं पे तो उससे मिलकर जो खनिज बनेंगे उसको क्या बोला जाएगा, उसको बोला जाएगा अल्ट्रामैफिक बोला जाएगा। इसमें सिलिकॉन व एल्यूमिनियम की मात्रा अधिक होती है। इसके अलावा कुछ और चीज़ें देख लेते हैं जो कि ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत हमको बाहर निकली हुई मिलती है, यानी कि जो पदार्थ ज्वालामुखी क्रिया के पश्चात हमको देखने को मिलते हैं वो प्रमुख रूप से देख सकते हैं ज्वालामुखी बम, लैपिली, प्यूमिक, धूल या राख, लावा और पायरोक्टाला पायरोक्टोलास्ट। ठीक है, तो ये पायरोक्लास्ट जो है हम देख सकते हैं। देखिए सभी को एक एक करके हम देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं ज्वालामुखी बम की। अब ज्वालामुखी बम होते क्या है? ज्वालामुखी उद्गार से क्या होता है कि बड़े-बड़े जो पत्थर के जो टुकड़े होते हैं, यानी कि जो पत्थर होते हैं बड़े-बड़े जो टुकड़े निकलते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उनको ज्वालामुखी, मतलब ज्वालामुखी के अंतर्गत ज्वालामुखी बम बोला जाता है। जो बड़े-बड़े मतलब एक प्रकार से जो पत्थर निकलते हैं उनके पत्थर के टुकड़ों को क्या बोला जाता है, ज्वालामुखी बम बोला जाता है। जिसका व्यास अगर बात करें हम तो कुछ सेंटीमीटर से लेकर कुछ फीट तक हो सकता है, मतलब एक दो फीट तक भी जो है और अधिक फीट तक इसके जो आकार है वो हमको देखने को मिलते हैं। बात करते हैं लैपिली की, तो लैपिली के अंतर्गत हम देख सकते हैं ज्वालामुखी के वे टुकड़े जो कि जो मटर होता है, मटर आपने देखे होंगे, मटर के जो दाने होते हैं, मटर के दाने या फिर जो अखरोट है, अखरोट भी आपने देखा होगा, तो अखरोट के बराबर होते हैं। मटर के दाने या अखरोट के जो अखरोट है उसके बराबर होते हैं ज्वालामुखी के अंतर्गत जो टुकड़े होते हैं उसको क्या बोला जाता है, लैपिली बोला जाता है। इसके अलावा प्यूमिक की अगर बात करें तो प्यूमिक क्या होता है, इन जो मतलब जो प्यूमिक होते हैं चट्टानी टुकड़ों का घनत्व जल से भी कम होता है और इसलिए ये जल में तैर सकते हैं। मतलब इनका घनत्व क्या होता है, जल से भी कम होता है, इसलिए ये जल में तैर सकते हैं। नेक्स्ट है धूल या राख। तो धूल या राख आप सभी जानते होंगे, मतलब एक प्रकार से अगर बात करें हम तो बहुत ही महीन यानी कि अति महीन चट्टानी कणों को धूल या राख कहते हैं। और ज्वालामुखी उद्गार के अंतर्गत हम देख सकते हैं चट्टानों के अति महीन कण जो पर्वत के पदीय क्षेत्र यानी कि फुट जो हिल्स होते हैं उसमें सबसे नीचे गिरते हैं। कभी-कभी वे ऊपरी स्तर पर भी एकत्रित हो जाते हैं। तो ये धूल या राख आप समझ गए, सबसे महीन जो कण होते हैं धूल या राख कहलाते हैं।
लावा आप जानते ही होंगे, जो नीचे मेगमा होता है वही अगर बाहर निकल जाए तो उसको क्या बोला जाता है, लावा बोला जाता है। यानी कि ज्वालामुखी उद्गार में चिपचिपा या पिघला पदार्थ क्या कहलाता है, लावा कहलाता है। और अम्ल प्रधान लावा पीला, हल्का तथा सापेक्षतः गाढ़ा होता है, जबकि क्षारीय लावा क्या होता है, गहरा काला होता है और अधिक भार का होता है। मतलब जो काला जो जो लावा निकलता है वो अधिक भार होता है, परंतु द्रव्य रूप में सापेक्षतः पतला होता है। और यह क्या होता है, मैग्मा चैम्बर, जो नीचे मैग्मा चैम्बर है एस्थेनोस्फीयर यानी कि दुर्बलता मंडल में जो मैग्मा चैम्बर है उससे निकलकर क्या होता है, पायरोक्लास्ट के ऊपरी स्तर पर निर्मित होता है। तो पायरोक्लास्ट नेक्स्ट है हमारा। देखिए पायरोक्लास्ट क्या होता है, ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत भूपटल पर भूपटल पर आए चट्टानों के बड़े बड़े टुकड़ों को क्या कहा जाता है, पायरोक्लास्ट कहा जाता है। भूपटल पर जो बड़े बड़े चट्टान के टुकड़े निकलते हैं उसको क्या कहा जाता है, पायरोक्लास्ट कहा जाता है। इसलिए प्राय जो ज्वालामुखी होते हैं पर्वत में सबसे नीचे पायरोक्लास्ट ही पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट हमने देख ली है, जैसे ज्वालामुखी क्या होता है उसके बारे में हमने जाने, और ज्वालामुखी के अंतर्गत जो कौन-कौन से पदार्थ है वो बाहर निकल कर आते हैं तो वो हमने यहाँ पे देखे हैं। चलिए अब कुछ और चीज़ें देख लेते हैं, अर्थात ज्वालामुखी कितने प्रकार की होती है उसका वर्गीकरण देख लेते हैं। तो ज्वालामुखी का वर्गीकरण हम देखते हैं अलग-अलग प्रकार से उसको डिवाइड किया गया है। पहला तो बात करते हैं सक्रियता के आधार पर, ठीक है, मतलब सक्रियता के आधार पर यानी कि सक्रिय ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी, शांत ज्वालामुखी, इस प्रकार से कुछ तीन प्रकार हम देखेंगे। फिर देखेंगे लावा के आधार पर, ठीक है, तो दोनों ही प्रकार हम देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सक्रियता के आधार पर। तो सक्रियता के आधार पर हम देखते हैं सक्रिय ज्वालामुखी। जैसे मान लीजिए ये देखिए, ये जो है किसकी आकृति है, ज्वालामुखी का आकृति। यहाँ पे हम बना देते हैं क्रेटर। क्रेटर मतलब जहाँ से लावा या मेगमा जो है बाहर निकलता है लावा के फॉर्म में, ठीक है, इस प्रकार। अब यहाँ बात करते हैं हम सक्रिय ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी सिंपल रूप से समझ लेते हैं हम, ऐसी ज्वालामुखी जिनमें हमेशा लावा, लावा मतलब जो मेगमा का परिवर्तित रूप है, गैस, विखंडित पदार्थ और जो अन्य चीज़ें हैं वो सदैव यहाँ पे निकलती रहती है। तो इस प्रकार के ज्वालामुखी क्या कहा जाता है, सक्रिय ज्वालामुखी कहा जाता है। और यहाँ हम देख सकते हैं सिसली के अंतर्गत, सिसली मतलब एक जगह है, उसके उत्तर में हमको एक लिपारी द्वीप देखने को मिलता है, वहाँ पे हमको स्ट्रॉम वैली देखने को मिलता है। स्ट्रॉम वैली एक ज्वालामुखी है और ज्वालामुखी जो स्ट्रॉम वैली है उसको क्या कहा जाता है, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन भी आता है भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है, तो आपको याद होना चाहिए स्ट्रॉम वैली, जो कि सिसली के अंतर्गत भूमध्य सागर के अंतर्गत यहाँ पे पाया जाता है। इसके अलावा इटली का एटना भी सक्रिय ज्वालामुखी की श्रेणी में आता है, इक्वाडोर का कोटापैक्सी भी। इसके अलावा इक्वाडोर हम देख सकते हैं दक्षिण अमेरिका के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। इटली, इटली आपको भूमध्य सागर के आसपास यहाँ देख सकते हैं आप। माउंट एल्ब्रूस भी आप देख सकते हैं।
माउंट एल्ब्रूस जो अंटार्कटिका है, अंटार्कटिका का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी माउंट एल्ब्रूस जो है यहाँ देख सकते हैं। उसके बाद बैरन द्वीप, बैरन द्वीप कहाँ पे देखने को मिलेगा? भारत के अंतर्गत अंडमान निकोबार द्वीप समूह में देख सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए हमारे जो सक्रिय ज्वालामुखी है उसके कुछ उदाहरण हमने देखे। और वर्तमान समय की अगर बात करें तो लगभग जो 500 है, 500 की संख्या के आसपास यहाँ पे हमको सक्रिय ज्वालामुखी देखने को मिलेंगे, जिसमें से हम देख सकते हैं लगभग 50 जो ज्वालामुखी है उसमें प्रतिवर्ष यहाँ पे विस्फोट देखने को मिलता है। कुछ ज्वालामुखी देख लेते हैं, जैसे कि जो 2017 के आसपास हम देख सकते हैं सक्रिय रूप से देखने को मिले थे। तो जैसे कि इंडोनेशिया की बात करते हैं तो इंडोनेशिया काफ़ी संवेदनशील स्थान है। और दूसरा जापान की बात करें तो इंडोनेशिया के अंतर्गत हमको माउंट सिनाबुंग और माउंट सिनेबेंग करके एक जगह है जहाँ पे हमको ज्वालामुखी देखने को मिला। इंडोनेशिया में ही एक और है जो माउंट रॉन्ग, माउंट एक प्रकार से माउंट रॉन्ग और माउंट अंगंग, ये दो है, दो जगह यहाँ पे हमको देखने को मिला 2017 में सक्रिय ज्वालामुखी। पेरू एक कंट्री है, पेरू के ही दक्षिण में हम देख सकते हैं, पेरू के दक्षिण में हमको एक जो है ज्वालामुखी जिसका नाम है उबिनास, उबिनास ये देखने को मिला। इसके अलावा पश्चिमी मैक्सिको में देखने को मिला, चिली दक्षिण अमेरिका के अंतर्गत, रूस में देखने को मिला, चिली फिर से यहाँ हम देख सकते हैं जो बेलेरिका नाम की ज्वालामुखी है वो देखने को मिली। और ये सारी चीज़ हम यहाँ देख सकते हैं। और जो 2018 है, 2018 के प्रारंभ में जो हवाई द्वीप है, हवाई द्वीप के किलाइयो ज्वालामुखी में तीव्र विस्फोट के साथ मेगमा उद्गार की घटनाएं भी देखी गई थी। तो ये तो कुछ हो गए सक्रिय ज्वालामुखी। अब हम बात करते हैं सुसुप्त ज्वालामुखी। तो सुसुप्त ज्वालामुखी का अगर बात करें तो यहाँ पे ये तो ना तो इसमें हमेशा जो है पदार्थों का उद्गार होता है, ना ही ये हमेशा के लिए शांत रहते हैं। तो बीच वाले जो ज्वालामुखी होते हैं, सिंपल रूप से हम बोल सकते हैं ऐसे ज्वालामुखी जिसमें बरसों से वो सक्रिय नहीं है परंतु कभी भी उसमें विस्फोट हो सकता है, तो इस प्रकार के ज्वालामुखी क्या बोला जाता है, सुसुप्त ज्वालामुखी बोला जाता है। इनमें मुख्य रूप से हम देख सकते हैं इटली के अंतर्गत विसुवियस जो ज्वालामुखी है वो देख सकते हैं, जापान, जापान के अंतर्गत फ्यूजियामा, इंडोनेशिया के अंतर्गत क्राकाताओ, ठीक है। इसके बाद हम देख सकते हैं अंडमान निकोबार के अंतर्गत नारकोंडम द्वीप। ये सभी किसके उदाहरण हैं, सुसुप्त ज्वालामुखी के हैं। नारकोंडम द्वीप की अगर बात करें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं दो हज़ार चार, सन 2004 के सुनामी के बाद इसमें सक्रियता के लक्षण दिखाई पड़े हैं, ठीक है, मतलब पहले नहीं थे। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसके अंतर्गत, सुसुप्त ज्वालामुखी के अंतर्गत। अब बात करते हैं मृत ज्वालामुखी। मृत ज्वालामुखी मतलब इनमें कोई, मतलब एक प्रकार से अगर देखें तो ऐसे ज्वालामुखी जिसमें हजारों वर्षों, हजारों वर्षों से कोई उद्भेदन नहीं हुआ है, मतलब हजारों वर्षों से कोई भी पदार्थ वहाँ से नहीं निकला है तथा भविष्य में भी इसकी कोई संभावना नहीं है, तो इस प्रकार के ज्वालामुखी को बोला जाता है मृत ज्वालामुखी। इसके अंतर्गत हम देख सकते हैं जो अफ्रीका है, अफ्रीका के जो पूर्वी भाग की अगर बात करें तो अफ्रीका के पूर्वी भाग में हम देख सकते हैं केनिया, उसके बाद किलिमंजारो, इक्वाडोर, दक्षिण अमेरिका के अंतर्गत चिम्बराजो, और म्यांमार की अगर बात करें तो यहाँ पोपा देखने को मिलता है, ईरान में देमबंद, कोह सुल्तान, एंडीज, एकांकागुआ, ये सभी जो है मृत ज्वालामुखी के ही काफ़ी अच्छे उदाहरण हैं। तो ये तीनों ही प्रकार की ज्वालामुखी हमने देखे हैं सक्रियता के आधार पर, मतलब जो सक्रियता यानी कि उसके विस्फोट के आधार पर हमने देखे हैं कि उसके समय काल में कितने प्रकार के ज्वालामुखी देखे हमको, सक्रिय, सुसुप्त और मृत ज्वालामुखी। अब नेक्स्ट जो कैटेगरी है हमारी, नेक्स्ट कैटेगरी देखने को मिलती है हमारी उद्भेदन के आधार पर। ठीक है, उद्भेदन के आधार पर देख सकते हैं जो लावा यानी कि लावा उद्भेदन के आधार पर हमको चार प्रकार की ज्वालामुखी देखने को मिलती है। कौन कौन सी? हवाईयन तुल, स्ट्रॉम्बेली, बल्केनियन और पीलियन तुल। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे आ, मतलब जो तीव्रता के अनुसार देखें तो नीचे से चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ज्वालामुखी जो है लावा के उद्गार की घटती तीव्रता के आधार पर, मतलब यहाँ पे धीरे धीरे जो है तीव्रता के आधार पर हम देख सकते हैं। सबसे पहले पीलियन तुल्य ज्वालामुखी की बात करते हैं तो ये सबसे अधिक विनाशकारी मानी जाती है। तो पीलियन तुल्य ज्वालामुखी देखिए आप नीचे वाला जो चित्र है ये पीलियन तुल्य ज्वालामुखी का है और काफ़ी बड़ा विस्फोट आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे, यानी कि सबसे अधिक विनाशकारी कौन सी होती है? पीलियन तुल्य ज्वालामुखी होती है। इसमें काफ़ी मात्रा में जो है सिलिका होती है और चिपचिपा, मतलब सिलिका की मात्रा अधिक होने के कारण जो मेगमा होता है, मेगमा अत्यधिक अम्लीय व चिपचिपा होता है और इसमें प्रत्येक अगला उद्गार जो होता है पिछले उद्गार से निर्मित ज्वालामुखी शंकु को प्राय तोड़ते हुए आता है, यानी कि काफ़ी तीव्र विस्फोट होने के कारण जो पहले का शंकु होता है वो यहाँ पे टूट जाता है। उदाहरण के लिए हम देख सकते हैं जो मार्टिनिक द्वीप है उसमें माउंट पीली की बात करें तो माउंट पीली इसका पीलियन तुल्य ज्वालामुखी का उदाहरण है। सुमात्रा व जावा जो इंडोनेशिया के अंतर्गत है वहाँ पे हमको क्राकाताओ देखने को मिलता है। साथ में हम देख सकते हैं फिलीपींस के अंतर्गत माउंट ताल, ये सभी किसके उदाहरण हैं? पीलियन तुल्य ज्वालामुखी के उदाहरण हैं। अब बात करते हैं सेकंड नंबर पर बल्केनियन तुल्य। तो बल्केनियन तुल्य की अगर बात करें तो इसमें अम्लीय से लेकर क्षारीय, अम्लीय से लेकर क्षारीय जो होते हैं उसमें प्रत्येक प्रकार के मेघमा का उद्गार होता है। और गैसों के एक प्रकार से देखें, गैसों के अत्यधिक निष्कासन के कारण यहाँ पे कुछ आकृति बन जाती है, जैसे ये देख सकते हैं फूल गोभी टाइप की आकृति है। तो आप ध्यान में रख सकते हैं, देखिए फूल गोभी जैसी आकृति बन जाती है बल्केनी यानी कि बल्केनियन तुल्य ज्वालामुखी के अंतर्गत। इसके बाद हम देखें तो यहाँ पे देखिए जो फूल गोभी है, फूल गोभी टाइप की जो आकृति है वो बन जाती है और ज्वालामुखी मेघ दूर तक छा जाते हैं। नेक्स्ट हम देख सकते हैं स्ट्रॉम्बेली तुल्य। तो स्ट्रॉम्बेली तुल्य पहले कुछ और जान लेते हैं यहाँ पे जो बल्केनियन तुल्य ज्वालामुखी उसके बारे में। तो यहाँ विसुवियस प्रकार की यानी प्लीनियन जो प्रकार है उसके ज्वालामुखी उद्गार को भी इसी वर्ग में रखा गया है, ठीक है।
स्ट्रॉम वैली की बात करते हैं। स्ट्रॉम वैली तुल्य ज्वालामुखी में अम्ल की मात्रा क्या होती है? कम होती है। ठीक है, अब अम्ल की मात्रा कम है, सिंपल सी बात है। यहाँ पे आ, या जो गैस है, गैस के प्रवाह मार्ग में रुकावट ना हो तो सामान्यतः इसमें विस्फोट जो है उद्गार नहीं होते हैं। तो अम्ल की मात्रा कम होती है और गैस के जो है गैस में कोई रुकावट नहीं होता, इस कारण यहाँ पर उद्गार काफ़ी कम देखे जाते हैं, यानी कि उद्गार नहीं होते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो है देखिए, ये आप देख सकते हैं स्ट्रॉम वैली तुल्य ज्वालामुखी। हवाईयन तुल्य ज्वालामुखी की बात करते हैं। हवाईयन तुल्य ज्वालामुखी जो होता है इसमें उद्गार काफ़ी शांत होते हैं, मतलब कोई ज़्यादा वो नहीं होता इफेक्ट। यहाँ देखिए आप देख सकते हो उद्गार आपको नाम मात्र का मतलब नहीं दिख रहा है, क्योंकि यहाँ लावा तरल व क्षारीय होता है। लावा तरल व क्षारीय होने के कारण गैसों को मतलब एक प्रकार से रुकावट नहीं होती है और काफ़ी शांत उद्गार होता है, जिससे यह दूर तक फैलकर जमा हो जाता है। जैसे देखिए, ये देखिए दूर तक फैल गया है काफ़ी। और यहाँ पर जो ज्वालामुखी शंकु है कम ऊंचाई का होता है, मतलब जो शंकु है ये वाला देखिए यहाँ हमको ऊंचा दिख रहा है, यहाँ भी ऊंचा दिख रहा है, परंतु यहाँ ज़्यादा फैला दिख रहा है और यहाँ ऊंचा नहीं दिख रहा है। तो ज्वालामुखी शंकु काफ़ी छोटा दिखता है, मतलब दूर तक फैला हुआ होता है। तो ये चार प्रकार से देखिए हमने लावा के उद्भेदन के आधार पर कौन कौन से, हवाईयन तुल्य, स्ट्रॉम वैली तुल्य, बल्केनियन तुल्य और पीलियन तुल्य। अब तीव्रता के आधार पर अगर देखें सबसे खतरनाक कौन सा होता है, पीलियन तुल्य, फिर उसके बाद बल्केनियन तुल्य, फिर स्ट्रॉम वैली और फिर हवाईयन तुल्य। तो ये चार हमने देखे। अब आगे देखते हैं ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित कुछ स्थल रूप। तो इससे काफ़ी मतलब अलग अलग प्रकार के स्थल रूप हमको देखने को मिलेंगे। कुछ तो हमको देखने को मिलेंगे आंतरिक और कुछ मिलेंगे बाहर। ठीक है, तो दोनों ही प्रकार से हम देखेंगे। तो सबसे पहले आंतरिक की बात करते हैं। तो आंतरिक स्थल रूप आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हम देख सकते हैं, देखिए सबसे पहले हमको बैथोलिथ देखने को मिलेगा। तो बैथोलिथ का मतलब क्या होता है? बैथोलिथ जो होता है किसी भी प्रकार की जो चट्टान होती है उसका एक प्रकार से मेगमा का गुंबद नुमा जमाव होता है। और यहाँ धीरे धीरे ये ठंडा होने के कारण इसमें रवे अर्थात जो कण होते हैं, कणों के आकार यहाँ बड़े होते हैं तथा जो ग्रेनाइट होता है उसके प्रकार का ये माना जाता है। और यह अपेक्षाकृत अधिक गहराई में देखा जाता है, मतलब सबसे अधिक गहराई में क्या देखा जा रहा है, बैथोलिथ। तो बैथोलिथ सबसे प्राइमरी आकृति है किसके अंतर्गत, ज्वालामुखी के अंतर्गत आंतरिक प्रकार में। अपेक्षाकृत कम गहराई पर जो है आग्नेय चट्टान में मेगमा के अलग अलग प्रकार से जो है ठंडे होने की क्रिया से कई स्थल रूप देखे जाते हैं। जैसे थोड़े ऊपर चले तो यहाँ लोपोलिथ और लो लोकोलिथ लेकोलिथ, ये दो चीज़ें देखने को मिलती है। तो ये दो चीज़ें क्या है, कम गहराई में, मतलब सबसे अधिक गहराई में बैथोलिथ मिला, उससे कम गहराई में मतलब जो है उसको क्या देखने को मिला हमको, लोपोलिथ और लेकोलिथ देखने को मिला। इसके अलावा फैकोलिथ की बात करते हैं तो फैकोलिथ जो है यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए फैकोलिथ की अगर बात करें तो जो अभिनतियाँ होती है, अभिनति यानी कि नीचे धंसी हुई जो प्लेट होती है, और अपनति यानी कि ऊपर ऊपर जो है मतलब जो एक प्लेट दूसरे प्लेट के ऊपर आ जाती है उसको अपनति बोलते हैं। तो अभिनति व अपनतियों में अभयांतरिक लावा का जमाव क्या कहलाता है, फैकोलिथ कहलाता है। तो ये चीज़ें हमने देखें।
इसके अलावा हम देख सकते हैं जो सिल और डाइक होते हैं। देखिए डाइक मतलब ये खड़ी आकृति, देखिए यहाँ पे दिख रहा है, और सिल मतलब आड़ी आकृति। तो डाइक जो होती है लंबवत यानी कि हॉरिजॉन्टल, जिसे हम बोलते हैं क्षैतिज, सॉरी लंबवत मतलब वर्टिकल, वर्टिकल मतलब खड़ी, और क्षैतिज मतलब होता है आड़ी, लेफ्ट से राइट। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं जो क्षैतिज आकृति होती है उसको क्या बोला जाता है, सिल, और जो खड़ी आकृति होती है उसे बोला जाता है डाइक, ठीक है। और सिल की ही हम देख सकते हैं पतली जो होती है, पतली परत, पतली परत को क्या बोला जाता है, सीट। और अगर बात करें डाइक की, तो डाइक की ही पतली परत को या छोटे रूप को क्या बोला जाता है, स्टैक बोला जाता है। तो ये आपको याद रखना है। क्या क्या बना आप देखिए आंतरिक स्थल रूप में बैथोलिथ बना, लोपोलिथ और लेकोलिथ बना, ये दोनों जो है कम गहराई में देखने को मिलते हैं। फेकोलिथ जो होता है मोड़दार जो पर्वत होते हैं वो इसी के अंतर्गत हम देख सकते हैं। देखिए मोड़दार पर्वत के रूप में ये दिख रहा है। सिल जो होता है आड़ी जो पट्टी होती है और खड़ी पट्टी को हम क्या बोलते हैं, डाइक बोलते हैं। डाइक के छोटे रूप को स्टैक बोला जाता है और सिल के जो पतले रूप को सीट बोला जाता है, ठीक है। ये सारी चीज़ हमने देख ली। उसके अलावा हम ऊपर देख सकते हैं, देखिए ऊपर भी ज्वालामुखी निकला तो ये शंकु बना है जहाँ से लावा निकलता है। ये देखिए ये भी शंकु है, इधर भी लावा के प्रभाव से एक पठार बना है, वो भी आपको दिख रहा है। तो इतनी प्रकार की आकृति हम देख सकते हैं आंतरिक स्थल रूप के अंतर्गत। इसके अलावा ज्वालामुखी क्रिया से कुछ बाह्य स्वरूप भी बनते हैं। बाह्य स्वरूप भी हम देख लेते हैं यहाँ पे आ, कुछ जो ज्वालामुखी से बनते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमको सिंडर या राख शंकु देखने को मिलेगा, दूसरा लावा शंकु देखने को मिलेगा, मिश्रित लावा शंकु देखने को मिलेगा, फिर परपोषित या आश्रित लावा शंकु। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे जो सिंडर या राख शंकु की बात करते हैं पहले नंबर का, तो सिंडर या राख शंकु हमको देखने को मिलेगा। उसके पहले हम देख लेते हैं जो ज्वालामुखी है, ज्वालामुखी के विस्फोट उद्गार से निर्मित होने वाली जो स्थलाकृति है उसमें बाह्य भागों में हमको जो शंकुओं का निर्माण होता है, एक प्रकार से देखें क्रेटर व काल्डेरा जैसे जो धंसे हुए स्थल रूप है ज्वालामुखी शंकु के ऊपर बनते हुए दिखते हैं। और मुख्य रूप से हम अगर देखें सिंडर या राख शंकु के बारे में तो इस प्रकार के जो शंकु होते हैं प्राय क्या होते हैं, कम ऊंचाई में होते हैं, यानी कि जो ऊंचाई होती है एक प्रकार से इनकी कम होती है, कम ऊंचाई में होते हैं। तथा इनके निर्माण में मुख्य रूप से हम देख सकते हैं ज्वालामुखी राख, विखंडित पदार्थ ये देखने को मिलता है। इसके अलावा काफ़ी इनका योगदान हो, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी योगदान होता है। तरल पदार्थ की मात्रा इसमें नहीं होती है, यानी कि तरल पदार्थ यहाँ नहीं देखा जाता इस प्रकार के शंकु में। और शंकु का ढाल जो होता है एक प्रकार से अवतल होता है और क्रेटर यहाँ पे अधिक चौड़ा होता है, मतलब क्रेटर की जो चौड़ाई होती है वो अधिक होती है। उदाहरण के रूप में हम देख सकते हैं जो मैक्सिको है, उत्तरी अमेरिका के अंतर्गत मैक्सिको एक कंट्री है, उसी के अंतर्गत हमको पैराक्यूटीन, पैराक्यूटीन पर्वत है। इसके अलावा जोरल्लो पर्वत और इसके बाद हम देख सकते हैं इल्जाको पर्वत। तो ये सभी किसके उदाहरण हैं, मतलब सिंडर या राख शंकु के उदाहरण हैं। साथ में हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे हमको देख सकते हैं जो सान सल्वाडोर है, बहुत सी चीज़ें हम देख सकते हैं। इल्जाको फिलीपींस के अंतर्गत हम देख सकते हैं, लुजोन द्वीप, ठीक है। इसके अलावा हम देख सकते हैं लुजोन द्वीप में ही हमको कैमिगबिन पर्वत है, कैमिगबिन पर्वत है, इसका ही उदाहरण है सिंडर या राख शंकु का। फिर वल्केनो डी, ये जो ग्वाटेमाला है, ग्वाटेमाला मतलब उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका के बीच में हमको ग्वाटेमाला कंट्री देखने को मिलती है। तो ग्वाटेमाला में ही वल्केनो डी फ्यूगो पर्वत, ये भी किसका उदाहरण है? ये उदाहरण है सिंडर या राख शंकु का। तो ये तो बात हो गई पहला स्थल रूप, बाह्य स्थल रूप के अंतर्गत देखें हमने सिंडर या राख शंकु। अब बात करते हैं लावा शंकु। लावा शंकु की अगर बात करें तो लावा शंकु जो होता है एक प्रकार से इनका निर्माण जो होता है अम्लीय से क्षारीय, अम्लीय से लेकर क्षारीय तक किसी भी प्रकार के जो तरल मेग्मा होते हैं उसके उद्गार की इनमें काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। सिंपल रूप से हम बोल सकते हैं अम्लीय से क्षारीय, मतलब जो अम्लीय है, अम्लीय से लेकर क्षारीय तक का किसी भी प्रकार का तरल मेग्मा इसके निर्माण में काफ़ी सहायक होता है। लावा शंकु को पुनः अम्लीय व क्षारीय प्रकार में बांटा जा सकता है। तो देख सकते हैं हम यहाँ पे दो चीज़ें हमको देखने को मिलेगी, जो अम्लीय से लेकर क्षारीय यहाँ हम देख सकते हैं। देखिए यहाँ जो अम्लीय लावा होता है, अम्लीय लावा में हमको सिलिका की मात्रा अधिक देखने को मिलेगी। और यहाँ अगर बात करें हम यहाँ पे तो सिंपल रूप से यहाँ अम्लीय जो है इसमें काफ़ी चिपचिपाहट महसूस होगी। मतलब सिंपल रूप से देखें तो सिलिका की मात्रा जहाँ होती है वहाँ चिपचिपाहट अधिक होती है और लसदार होता है, ठीक है। अब तीव्र विस्फोट उद्गार के साथ भूपटल के बाहर ये प्रकट होते हैं। ऐसा ज्वालामुखी शंकु अधिक ऊंचाई व कम क्षेत्रीय विस्तार वाला होता है। तो यहाँ उदाहरण क्या होता है? पिलियन, बल्केनियन, स्ट्रॉम्बेली, ये इसके उदाहरण हैं अम्लीय लावा शंकु की। नेक्स्ट लावा शंकु जो है उसके अंतर्गत देखें तो क्षारीय या पैठिक लावा शंकु, इसमें सिलिका की मात्रा कम होती है, हल्का व पतला होता है। और इसके उदाहरण मुख्य रूप से हम देख सकते हैं हवाई द्वीप, मोनोलोआ और सील्ड शंकु, ये इसके उदाहरण हैं। नेक्स्ट है मिश्रित ज्वालामुखी। तो मिश्रित ज्वालामुखी के अंतर्गत हम देख सकते हैं, देखिए जब जो केंद्रीय उद्गार है, केंद्रीय उद्गार से अम्लीय से लेकर क्षारीय हर प्रकार के लावा का उद्गार होता है। साथ ही सिंडर व राख, जो सिंडर व राख होती है उसमें भी ज्वालामुखी उद्गार शामिल हो, तो ये अत्यधिक विस्तृत और साथ में सुडौल और ऊंचे होते हैं। यानी कि जो इसके ज्वालामुखी शंकु होते हैं वो काफ़ी सुडौल होते हैं और काफ़ी ऊंचे होते हैं। तो इन सभी चीज़ों का यहाँ पर निर्माण होता है किसके अंतर्गत? मिश्रित ज्वालामुखी शंकु के अंतर्गत। इसमें तरल लावा, सिंडर व विखंडित पदार्थों के संयोजन संयोजक का कार्य करता है। और जापान का जो फ्यूजियामा है, फ्यूजियामा एक द्वीप है, उसमें हमको ज्वालामुखी देखने को मिलता है। फिलीपींस के अंतर्गत मेयान और संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत हमको रेनियर, हुड और सास्ता, ये सभी मिश्रित ज्वालामुखी शंकु के उदाहरण हैं। नेक्स्ट देखने को मिलता है परपोषित या आश्रित ज्वालामुखी।
तो परपोषित या आश्रित ज्वालामुखी के अंतर्गत हम देख सकते हैं इनका विस्तार काफ़ी अधिक होता है और इनकी जो मुख्य नलिका होती है, मुख्य नलिका में कभी-कभी फटने के कारण कुछ उसकी उपनलिका भी बन जाती है और कुछ शाखाएं भी हमको देखने को मिलती है। इससे ज्वालामुखी शंकु के ढाल पर एक अन्य शंकु जो होता है वो काफ़ी निर्मित यहाँ देखने को मिलता है और इसे परपोषित शंकु भी कहा जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत माउंट शास्तिना और माउंट शास्ता इसके उदाहरण हैं, यानी कि परपोषित शंकु के उदाहरण हैं। ज्वालामुखी के विस्फोट उद्गार से शंकु के ऊपर कीपाकार गर्त धंसे हुए भाग के उदाहरण हैं जो कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे कि क्रेटर होता है एक और एक होता है काल्डेरा। तो पहले देख लेते हैं क्रेटर। तो क्रेटर की अगर बात करें, जैसे हमने ये ज्वालामुखी बनाया, ठीक है, यहाँ से लावा निकला और यहाँ से निकल कर ये फैल गया। अब क्रेटर में क्या होता है, देखिए यह ज्वालामुखी शंकु के सबसे मतलब ऊपर सामान्यतः मिलने वाला कीपाकार आकृति, कीपाकार गर्तनुमा आकृति होती है। इसमें यह यदि जल का भराव हो जाए तो इससे क्या बन जाती है, इससे क्रेटर झील बन जाती है। मतलब सबसे जो ज्वालामुखी के ऊपर गर्तनुमा और कीपाकार आकृति होती है वो कहलाता है क्रेटर। और क्रेटर झील कब बनती है, जब इसमें पानी भरा जाए। जैसे मुख्य रूप से अगर देखें तो महाराष्ट्र के अंतर्गत हमको जो बुल्ढाना जिला है उसमें हमको एक झील देखने को मिलेगी, लोनार झील। ये भी किसका उदाहरण है, क्रेटर झील का उदाहरण है। कभी-कभी एक मुख्य क्रेटर में कई छोटे-छोटे क्रेटरों का निर्माण होता है। ऐसा उस समय होता है जब अगला उद्गार पिछले उद्गार की तुलना में कम तीव्रता का हो। मतलब पहला उद्गार बड़ा था, फिर छोटा उद्गार हुआ, फिर और छोटा हुआ, तो इस प्रकार अन्य छोटे-छोटे क्रेटर यहाँ निर्मित देखे जाते थे देखे जाते हैं। इस तरह क्रेटर को जो है एक प्रकार से अन्य छोटे-छोटे जो क्रेटर बन जाते हैं उसको एक प्रकार से घोंसलादार क्रेटर कहा जाता है। और फिलीपींस के अंतर्गत अगर देखें तो फिलीपींस के अंतर्गत माउंट ताल में जो है तीन छोटे-छोटे क्रेटर हमको देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं काल्डेरा। तो अगर ये क्रेटर जो है काफ़ी बड़ा हो जाए, मतलब इसकी आकृति बढ़ी, बढ़ जाए, तो बढ़ जाए तो क्या होगा, क्रेटर का ही विस्तृत रूप होता है काल्डेरा। ये हमको यहाँ देखने को मिला। और यह क्रेटर में धंसाव अथवा विस्फोटक उद्गार से निर्मित स्थल रूप माना जाता है। इनमें से प्रथम मत का जो प्रतिपादन है संयुक्त राज्य अमेरिका के जो भूगर्भिक संरक्षण विभाग, सर्वेक्षण विभाग है उसने किया है। इसके अलावा इनके अनुसार अगर देखें भूगर्भिक सर्वेक्षण विभाग के अनुसार तो क्रेटर के धंसाव से उसका आकार बड़ा हो जाता है तथा काल्डेरा निर्मित हो जाता है। इसमें हम देखें तो जापान के अंतर्गत आसो जो क्रेटर है वो देखने को मिलेगा और यूएसए के अंतर्गत अर्थात संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत क्रेटर लेक और हवाई द्वीप, ये भी हमको यहाँ पे काल्डेरा के उदाहरण के रूप में देखने को मिलते हैं। तो ये तो बात हो गई बाह्य स्थल रूप के। अब हमने देखिए यहाँ पे आंतरिक स्थल रूप भी देख लिए और बाह्य स्थल रूप भी देख लिए। चलिए यहाँ देख लेते हैं अब नेक्स्ट कुछ और चीज़ें देखने को मिलती है हमको। मतलब जैसे अगर देखें तो ज्वालामुखी, ज्वालामुखी सॉरी लावा डॉट, ज्वालामुखी ग्रीवा और डायट्रॉम। मतलब इस प्रकार जो है एक प्रकार से अगर देखें तो इस प्रकार के जो स्थल रूप है उस समय निर्मित होते हैं जब ज्वालामुखी उद्गार से निकलने वाला लावा अत्यधिक अम्लीय हो, यहाँ अत्यधिक अम्लीय और सिलिका उसमें अधिक हो तो सिलिका की मात्रा भी अधिक होगी और अम्लीयता भी अधिक होगी। तो इस तरह की स्थिति में लावा की जो एक पट्टी है या कठोर पट्टी ज्वालामुखी नालिका में क्या हो जाती है एवं जो विवर है उसमें जमा हो जाती है। तो इस प्रकार की हमको आकृति देखने को मिलती है। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले देखते हैं लावा डॉट। तो लावा डॉट क्या होता है? यदि ज्वालामुखी शंकु का विवर ज्वालामुखी लावा से भर जाए, यानी कि ज्वालामुखी जो शंकु है उसका जो विवर होता है ज्वालामुखी लावा से भर जाता है, तो यहाँ हम देख सकते हैं ज्वालामुखी प्लग या लावा डॉट उसको कहा जाता है। इसके बाद ज्वालामुखी ग्रीवा किसको कहा जाता है? नालिका में जमा हुई जो लावा होती है, मतलब जो नलिका होती है ये वाली, इसमें जो लावा होता है, लावा क्या होता है? लावा पट्टी ज्वालामुखी ग्रीवा कहलाती है। एक प्रकार से देखें तो यहाँ पे जो लावा है वो निकल रहा है तो इसको ज्वालामुखी पट्टी बोलते हैं। और लावा डॉट किसको बोला गया है? ज्वालामुखी शंकु या विवर में ज्वालामुखी जो लावा होता है वो जम जाता है तो उसको क्या बोला जाता है? लावा डॉट या लावा प्लग बोला जाता है। और अंदर जो ये लावा निकल रहा है उसको ज्वालामुखी ग्रीवा बोला जाता है। ठीक है, अब दोनों का जो एक प्रकार से दोनों को अगर समेकित रूप से देखें, दोनों को संयुक्त रूप से देखें तो दोनों को मिलाकर डायट्रॉम बनता है। ठीक है, तो डायट्रॉम किसके बोल दिए? लावा डॉट और ज्वालामुखी ग्रीवा, इन दोनों को मिलाकर डायट्रॉम बन जाता है। अब यहाँ देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत हमको जो एक प्रकार से न्यू मैक्सिको है उसमें शिप रॉक डायट्रॉम का मैं मतलब जो है इंपॉर्टेंट उदाहरण यहाँ देखने को मिलता है। इसके अलावा जो ब्लैक हिल्स है वह डेविल टावर है ज्वालामुखी ग्रीवा के उदाहरण के रूप में देखने को मिलते हैं। ये सभी स्थल मुख्य रूप से अगर देखें तो ये सभी स्थल रूप जो है ज्वालामुखी शांत होने के क्रम में निर्मित होते हैं। मतलब जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तब ये निर्मित नहीं होते हैं, परंतु जब ज्वालामुखी शांत होने लगता है तो ये तीनों ही स्थल देखने को मिलते हैं, एक तो लावा डॉट, लावा ज्वालामुखी ग्रीवा और डायट्रैम। चलिए आगे देख लेते हैं हम कुछ और चीज़ें देखने को मिलती है। जैसे हमने काल्डेरा के बारे में बात की तो अत्यधिक विस्तृत काल्डेरा को सुपर काल्डेरा कहा जाता है और इंडोनेशिया की सुमात्रा द्वीप के अंतर्गत उत्तर पश्चिम में टोबा झील जो है इंडोनेशिया के अंतर्गत सुपर काल्डेरा का इंपॉर्टेंट उदाहरण है यहाँ पे। अब दो चीज़ और देख लेते हैं जिन्हें हम बोलते हैं गीजर या धुआरे। ज्वालामुखी के जो दरारी उद्भेदन होता है उससे लावा पठार व लावा मैदान निर्मित होते हैं और धुआरे व गीजर भी ज्वालामुखी क्रियाओं से ही संबंधित माने जाते हैं। ज्वालामुखी के दरारी उद्भेदन से बेसाल्टिक भाग जो होता है शांत रूप से प्रवाहित होकर धरातल के ऊपर मोटी परत के रूप में जमा हो जाता है और इन परतों को मुख्य रूप से क्या बोला जाता है? लावा पठार या ट्रैप कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पे अगर देखें तो इसका सबसे अच्छा उदाहरण हमको जो भारत है, भारत के अंतर्गत दक्कन का पठार है, ठीक है, दक्कन का पठार वहाँ पे देखने को मिलेगा दक्कन ट्रैप में। संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत कोलंबिया स्नैक पठार, ब्राज़ील के अंतर्गत पराना पठार, दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत ड्रैकेंसबर्ग पठार और ग्वाटेमाला के अंतर्गत बल्केनो डी फ्यागो, ये सभी इसके उदाहरण हैं। किसके? लावा पठार या ट्रैप के। चलिए बात करते हैं गीजर की।
गीजर क्या होता है? गर्म जल के ऐसे स्रोत जहाँ से समय समय पर गर्म जल की फुहारें निकलती है। मतलब समय समय पर क्या होता है, गर्म जल की फुहारें निकलती है, तो यहाँ पे इसको क्या बोला जाता है, गीजर बोला जाता है। गर्म जल के झरनों से यह भिन्न है क्योंकि इसका ज्वालामुखी क्रिया से अनिवार्य संबंध होता है। गीजर का सबसे अच्छा उदाहरण हमको क्या देखने को मिलेगा, यूएसए के अंतर्गत। यूएसए के अंतर्गत येलोस्टीन, और येलोस्टीन जो नेशनल पार्क है उसके अंतर्गत हम देख सकते हैं ओल्ड फेथफुल गीजर व एक्सिलिसियर गीजर इसके अंतर्गत काफ़ी अच्छे उदाहरण हैं गीजर के। इसके अलावा आइसलैंड के अंतर्गत हमको ग्रैंड गीजर, ये ग्रैंड गीजर भी किसका उदाहरण है, ये गीजर का ही उदाहरण है। नेक्स्ट है धुआरे। धुआरे क्या होते हैं? धुआरे मतलब होता है जो ज्वालामुखी होती है, ज्वालामुखी क्रिया के अंतिम अवस्था के प्रतीक इनको माना जाता है धुआरे को। इसके अंतर्गत हमको मुख्य रूप से जल और जो जलवाष्प होती है और गैस होती है वो निकल निकले यहाँ पे, मतलब जल, जलवाष्प और गैस इससे निकलते हैं और गंधक युक्त धुआरों का एक प्रकार से सोफल तारा, सोलफ तारा जो है इसको मतलब कहा जाता है। सोलफ तारा किसको कहा जाता है? धुआरे को। गंधक युक्त सोलफ तारा इसको कहा जाता है। और अलास्का जो कि अमेरिका के अंतर्गत है, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत है, उसमें हम देख सकते हैं कटमई जो पर्वत है, कटमई पर्वत के अंतर्गत हम देखें तो दस हज़ार धुआरों की घाटी इस, इसको कहा जाता है। किसको? अलास्का के अंतर्गत कटमई पर्वत को दस हज़ार धुआरों की घाटी भी कहा जाता है। ईरान के अंतर्गत देखें तो कोह सुल्तान, ये जो है कोह सुल्तान धुआरा, और न्यूजीलैंड के अंतर्गत प्लेंटी की जो खाड़ी है उसमें वाइट द्वीप हमको देखने को मिलेगा, वाइट द्वीप का धुआरा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है धुआरे के अंतर्गत। तो ये चीज़ आपकी यहाँ पर देखी जा रही है, गीजर और धुआरे। अब आगे बात करते हैं ज्वालामुखी का विश्व में वितरण, मतलब ज्वालामुखी जो है विश्व में कहाँ कहाँ हमको देखने को मिलती है, तो ये भी हम देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ख़ास करके हमको प्रशांत महासागरीय जो क्षेत्र है उसके आसपास जो किनारे होते हैं, महाद्वीप का किनारा होता है, उसके अंतर्गत हमको काफ़ी यहाँ पे देखने को मिलेगी ज्वालामुखी। तो चलिए यहाँ मैप में एक नज़र डाल लेते हैं। देखिए सारी चीज़ तो आपको पता होगी। देखिए ये वाला जो यहाँ से भाग है ये कहलाता है एशिया, ठीक है, और ये कहलाता है यूरोप, ये वाला जो है अफ्रीका, ये उत्तरी अमेरिका और ये है दक्षिण अमेरिका। उसके बाद हम देख सकते हैं नीचे आपको ऑस्ट्रेलिया देखने को मिलेगा। तो हमने यहाँ देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, और एक नीचे देखने को मिलेगा अंटार्कटिका। तो टोटल मिलाकर सात आपको महाद्वीप देखने को मिलेंगे, ठीक है। महाद्वीप मतलब स्थल खंडों के बहुत बड़े बड़े भाग। उसके बाद आपको महासागर देखने को मिलेंगे, तो एक यहाँ पे देखने को मिलेगा हिंद महासागर, ठीक है, ये वाला जो भाग है यहाँ देखने को मिलेगा अटलांटिक महासागर, ठीक है, और यहाँ पे और इधर वाले भाग में मिलेगा प्रशांत महासागर।
ठीक है, और एक ऊपर आर्कटिक दिखेगा और एक अंटार्कटिक दिखेगा, ठीक है। तो एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच महासागर देखने को मिलेंगे और सात महाद्वीप देखने को मिलेंगे। तो प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है, ये भी चीज़ आपको पता होगी। तो चलिए ये छोटी सी, मतलब ये काफ़ी नॉर्मल बात है जो सबको पता होती है। तो हम देख लेते हैं ज्वालामुखी का विश्व में वितरण कितने प्रकार से बांटा गया है, चार प्रकार से। एक तो परिप्रशांत महासागरीय मेखला, मध्य महाद्वीपीय पेटी, इसके बाद हम देखेंगे मध्य अटलांटिक मेखला या मध्य महासागरीय कटक, उसके बाद अंतराप्लेटीय ज्वालामुखी। तो प्रशांत, जो परिप्रशांत महासागरीय मेखला है वो कहाँ देखने को मिलेगी, ये वाले भाग में। देखिए मैं यहाँ ये वाला जो भाग है यहाँ देखने को मिलेगी और इधर वाला भाग, ठीक है। मतलब सिंपल रूप से अगर बोले तो यहाँ देखिए एशिया का कुछ भाग ऊपर देखने को मिलता है, रूस वाला, उसके बाद यहाँ जापान, इंडोनेशिया, उसके बाद फिलीपींस, ये वाला भाग देखने को मिलता है, न्यूजीलैंड के वाला। उसके बाद यहाँ अलास्का, अलास्का के बाद हम देख सकते हैं देखिए इधर अमेरिका, अमेरिका के नीचे मैक्सिको, उसके बाद दक्षिण अमेरिका हम देख सकते हैं एंडीज और रॉकीज पर्वत के किनारे। तो ये वाला जो भाग है क्या कहलाएगा, परिप्रशांत मेखला। अब परिप्रशांत मेखला की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए उसके पहले हम कुछ चीज़ें और देख लेते हैं। जो प्लेट विवर्तनिकी है, मतलब जो हमने पढ़े थे प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत, उसके आधार पर अगर देखें तो ज्वालामुखी क्षेत्रों की व्याख्या वर्तमान में सबसे मान्य संकल्पना मानी जाती है। इसके अनुसार 80% ज्वालामुखी विनाशात्मक प्लेट किनारा पर है। अब विनाशात्मक प्लेट किनारा क्या होता है, ये चीज़ों आपको पता होगी। देखिए अगर प्लेट संपीड़न की अवस्था में, संपीड़न मतलब एक प्लेट एक दूसरे के सामने हो और एक दूसरे से टकराए तो क्या हो, ऊपर जाए एक प्लेट हल्की वाली और नीचे जाए एक प्लेट भारी वाली, तो इसको बोला जाता है विनाशात्मक प्लेट किनारा। तो इसमें हमको 80% ज्वालामुखी देखने को मिलते हैं। उसके बाद 15% हमको रचनात्मक प्लेट किनारा हम देखने को मिलते हैं। रचनात्मक प्लेट किनारा क्या होती है, जब एक प्लेट दूसरी प्लेट से दूर जाए यानी कि तनाव की स्थिति उत्पन्न हो तो उसको बोला जाता है रचनात्मक प्लेट किनारा, क्योंकि यहाँ बीच में एक अलग आकृति बन जाती है, नई आकृति मिलकर निकल कर आती है, तो इसलिए रचनात्मक प्लेट किनारा इसको बोला जाता है। और 15% हमको यहाँ देखने को मिलेगा। और इसके बाद शेष जो प्लेट है उसमें आंतरिक भागों में पाए जाते हैं, तो इसमें मुख्य रूप से हमने चार देखे हैं। तो सबसे पहले देखते हैं परिप्रशांत महासागरीय मेखला अर्थात सरकम पैसिफिक बेल्ट इसको बोला जाता है, और ये विनाशात्मक प्लेट किनारों के सहारे ज्वालामुखी मिलते हैं। अब यहाँ अगर देखें हम तो ये मैंने बता दिया, देखिए ये वाला जो भाग है परिप्रशांत, इतना भाग और इतना भाग, ठीक है। तो यहाँ परिप्रशांत महासागरीय मेखला के अंतर्गत हम देख सकते हैं जो लगभग ज्वालामुखी है वो यहीं पे हमको तीन भाग में, मतलब पृथ्वी को टोटल मिलाकर अगर तीन, पृथ्वी की जो टोटल ज्वालामुखी है उसको बांटे तीन भाग में, तो टोटल दो भाग कहाँ देखने को मिलते हैं, परिप्रशांत सागरीय मेखला में। और प्रशांत महासागर का अग्निवलय इसको कहा जाता है। अग्निवलय मतलब जो रिंग ऑफ फायर होती है। दोनों तटीय भाग द्वीप, चापो एवं जो समुद्री द्वीप है उसके सहारे ये पाया जाता है। इसे हमने क्या बोले हैं, प्रशांत महासागरीय अग्निवलय, यानी कि फायर, रिंग ऑफ फायर, जो पैसिफिक ओशियन का रिंग ऑफ फायर है उसको बोला जाता है।
यदि जो पेटी है अंटार्कटिका के माउंट ए, मतलब जो पेटी है ये वाली जो पेटी अंटार्कटिका के अंतर्गत हम देखें तो माउंट एल्ब्रुस, माउंट जो एल्ब्रुस है उससे शुरू होकर दक्षिण अमेरिका के एंडीज पर्वतमाला, यहाँ देख सकते हैं दक्षिण अमेरिका के एंडीज पर्वतमाला, इस तक इसका जो है कंप्लीट यहाँ पे विस्तार देखने को मिलता है। रॉकीज पर्वतमाला भी इसी के अंतर्गत आ जाती है, मतलब जो रिंग ऑफ फायर है उसके अंतर्गत अलास्का, पूर्वी रूस, जापान, फिलीपींस आदि जो द्वीप है इससे होते हुए मध्य महाद्वीपीय पेटी से मिल जाती है। नेक्स्ट हम देखते हैं मध्य महाद्वीपीय पेटी। तो मध्य महाद्वीपीय जो पेटी है, जो मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट जिसे हम बोलते हैं, इस मेखला के अधिकांश ज्वालामुखी क्या होते हैं, विनाशात्मक प्लेट किनारों के जैसे होते हैं। विनाशात्मक मतलब फिर से संपीड़न की स्थिति आ गई, विनाशात्मक प्लेट किनारों के सहारे मिलते हैं। अब मध्य महाद्वीप के अंतर्गत क्या जाएगा, तो हम देख सकते हैं यहाँ पे देखिए जो शाखा है एक प्रकार से अफ्रीका यूरेशियन प्लेट तथा जो अफ्रीकन प्लेट है, अफ्रीकन व इंडो जो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट अर्थात इंडियन प्लेट की बात करें तो उसका अभिसरण इसमें देखने को मिलता है। ये वाला भाग हम देख सकते हैं मध्य महाद्वीपीय पेटी। इसमें मुख्य रूप से जो मतलब जो शाखा है अफ्रीका की भूभ्रंश घाटी एवं दूसरी शाखा जो है स्पेन व इटली होते हुए, देखिए ये देखिए यहाँ पे हम देख सकते हैं स्पेन व इटली होते हुए ये हिमालय तक जाती है। एक प्रकार से अगर देखें काकेसस पर्वत है, हिमालय पर्वत है, यहाँ तक हमको इसका विस्तार देखने को मिलता है। मुड़कर क्या होता है, प्रशांत महासागरीय पेटी से मिल जाती है। यह मेखला मुख्य रूप से अल्पाइन हिमालय पर्वत श्रृंखला के साथ चलती है और भूमध्य सागर के ज्वालामुखी भी इसी पेटी के अंतर्गत आते हैं। स्ट्रॉम वैली मुख्य रूप से हम देख सकते हैं, स्ट्रॉम वैली इसी के अंतर्गत आता है। विसुवियस व एटना जो इटली के अंतर्गत है, भूमध्य सागर के प्रसिद्ध ज्वालामुखी है जो कि इसी के अंतर्गत आते हैं। ईरान की अगर बात करें तो ईरान का जो दैमबंद है, जो कि हमने पहले पढ़े थे, दैमबंद, कोह सुल्तान, आर्मेनिया, अरारात, ये सभी ज्वालामुखी इसी में शामिल है। यूरोप के अधिकांश ज्वालामुखी इसी पेटी के अंतर्गत आते हैं, जैसे कि मीडियन मीडियन मास है, अफ्रीका के ज्वालामुखी इसमें ही आते हैं। और पश्चिम अफ्रीका का एकमात्र जागृत ज्वालामुखी कैमरून पर्वत है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा मध्य अटलांटिक मेखला या मध्य महासागरीय कटक, तो इसकी अगर बात करें मध्य अटलांटिक आपको कहाँ देखने को मिलेगा, ये वाले भाग में, यानी कि अफ्रीका और जो अमेरिका है उस महाद्वीप के बीच में हमको क्या देखने को मिलेगा, मध्य में मध्य अटलांटिक मेखला या मध्य महासागरीय कटक। अब यहाँ अगर बात करें तो ये रचनात्मक प्लेट किनारा के सहारे यहाँ पे देखने को मिलता है। देखिए एक प्लेट जब दूसरी प्लेट से दूर जा रही है तो वो किनारा क्या कहलाएगा, रचनात्मक प्लेट किनारा कहलाएगा। तो रचनात्मक प्लेट किनारों के सहारे ये मिलते हैं, जहां पर दो प्लेटों के अपसरण के कारण यहाँ भ्रंश का निर्माण होता है तथा क्रस्ट के नीचे, क्रस्ट मतलब भूपर्पटी के नीचे स्थेनोस्फीयर जो दुर्बलता मंडल होता है, ठीक है, उससे जो पेरियोडोटाइट जो होता है उसमें बेसाल्टिक मैग्मा ऊपर उठता है और इनके शीतलन से नवीन क्रस्ट का निर्माण होता है, यानी कि नई भूपर्पटी जो होती है उसका निर्माण होता है। कटक के पास नवीनतम हम देख सकते हैं, देखिए जो एक प्रकार से कटक जो होता है, कटक मतलब यहाँ पे जो एक प्रकार से मेखला होती है, कटक के पास जो है नवीनतम लावा होता है और तथा कटक से बढ़ती दूरी के साथ लावा भी प्राचीन होता जाता है। इसमें हम देख सकते हैं हेकला व लौकी इस प्रदेश के आइसलैंड के प्रमुख ज्वालामुखी माना जाता है, तो आइसलैंड आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा एंटिलीज दक्षिणी अटलांटिक महासागर के एवं एजोर्स व सेंट हेलेना उत्तरी अटलांटिक महासागर के प्रमुख ज्वालामुखी इसके अंतर्गत आते हैं। अब देखिए एक चीज़ है यहाँ पे, अगर आप कोई भी चीज़ें पढ़ रहे हैं ज्योग्राफी में तो आपको एटलस लेकर बैठना पड़ेगा, ठीक है। तो जो भी चीज़ें मैं इंडिकेट कर रहा हूँ तो आप एटलस में एक दो बार देख लेंगे। तो एट, स्कूल एटलस होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, अगर आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हो तो। यहाँ हम देख सकते हैं नेक्स्ट है अंतराप्लेटीय ज्वालामुखी। तो अंतराप्लेटीय ज्वालामुखी क्या होती है? ये महासागरीय या महाद्वीपीय प्लेट के आंतरिक भागों में हम मुख्य रूप से देख सकते हैं इनको, आंतरिक भागों में ये ज्वालामुखी क्रियाएं देखी जा सकती है, जिन्हें सूक्ष्म प्लेट गतिविधि एवं गर्म स्थल की संकल्पना द्वारा समझा जाता है। प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत द्वारा इनका स्पष्टीकरण अभी तक नहीं हो सका है। ये वाले अंतराप्लेटीय ज्वालामुखी का हवाई द्वीप से लेकर कमचटका तक जो है ज्वालामुखी, पूर्वी अफ्रीका के भ्रंश भूभ्रंश घाटी, उसमें जो ज्वालामुखी एवं जो ज्वालामुखी के दरारी उद्भेदन से बने कोलंबिया के, कोलंबिया का जो स्नैक पठार है, पराना पठार है, दक्कन ट्रैप है, ड्रैकेंसबर्ग पठार है, अंतराप्लेटीय जो ज्वालामुखी उस क्रियाओं के सारे उदाहरण यहाँ पर देखने को मिलता है। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए आपको प्रसुप्त ज्वालामुखी देखने को मिलेगा, कौन से क्रॉस के निशान वाले। अगर आपको बुलेट्स में दिख रहा है तो वो जागृत ज्वालामुखी, और अगर आपको डॉट डॉट में दिख रहा है तो वो आपको ज्वालामुखी प्रभावित क्षेत्र देखने को मिलेंगे। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, देखिए जागृत ज्वालामुखी आपको आइसलैंड में देखने को मिल रहा है, अलास्का में देखने को मिल रहा है। उसके बाद आपको नीचे ये देखिए यहाँ देखने को मिल रहा है न्यूजीलैंड में, और काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है रिंग ऑफ फायर में, ठीक है, रिंग ऑफ फायर में आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रूप में देखने को मिल रहा है, अफ्रीका में भी। और प्रसुप्त ज्वालामुखी, प्रसुप्त ज्वालामुखी क्रॉस का निशान देख सकते हैं, यहाँ देखिए प्रसुप्त ज्वालामुखी दिख रहा है, जहाँ भी आपको क्रॉस के निशान दिख रहा है, ये देखिए, ये देख सकते हैं आप। तो चार प्रकार से हमने देखे हैं विश्व में वितरण ज्वालामुखी का, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ यहाँ देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं परिप्रशांत मेखला आपको कहाँ देखेंगे, देखने को मिलेगी, मतलब जो एक प्रकार से अगर देखें हम तो क्या जो रिंग ऑफ फायर है, रिंग ऑफ फायर आपको देखिए, ये देखिए ये वाला जो भाग है आपको परिप्रशांत मेखला, और इधर साइड आपको देखिए ये फ्यूजियामा द्वीप इसके आसपास, तो मतलब टोटल मिलाए घुमाकर तो ये पूरा प्रशांत महासागर इधर बन जाता है। और महाद्वीपीय मेखला की अगर बात करें तो महाद्वीपीय मेखला आपको देखने को मिलती है, देखिए ये वाला जो भाग है, ठीक है। और बेसाल्ट पठार कहाँ देखने को मिलता है, ये वाला देखिए यहाँ दक्षिण अमेरिका के अंतर्गत, उत्तरी अमेरिका के नीचे, उसके बाद आपको भारत में भी देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ किलिमंजारो और जो मेरू है वहाँ पे, ऑस्ट्रेलिया में भी यहाँ देखने को मिलता है। तो ये अलग-अलग प्रकार से आप देख सकते हैं। ये प्लेट के बारे में हमने पढ़े थे, जुआन डी फूका जो प्लेट है, ठीक है। यहाँ देखिए जुआंडी जो फर्नांडिस है, जो एक प्रकार से ज्वालामुखी है, वो हम देख सकते हैं। उसके बाद आप देखिए जोरल्लो, इजाल्को, कोटापैक्सी, चिम्बरेजी, इसके बाद हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे किलिमंजारो, ये सभी जो पर्वत है ज्वालामुखी पर्वत है। बंगाल की खाड़ी में भी आपको अंडमान निकोबार में देखने को मिलेगा। सभी आप देख सकते हैं, फ्यूजियामा देख सकते हैं, रोंगेल पर्वत, एल्डीजिया, स्ट्रॉम्बेली, अस्कला, कतला, ये नोवो पर्वत। इसके बाद सेंट पॉल रॉक, फेगो, कैमरून पर्वत, अनसिंसियंस, ओंगा, ये सभी जो है ज्वालामुखी एक प्रकार से द्वीप है या पर्वत है, तो आप इनको एक बार देख सकते हैं। एटलस में देखेंगे ज़्यादा क्लियरिटी होगी। चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं विश्व के कुछ प्रमुख ज्वालामुखी उनकी स्थिति के अनुसार, मतलब जो देश है उसके अनुसार अगर देखें तो। तो देखिए पहला जो है आजो सडेल सेलोडो, ये जो ज्वालामुखी कहाँ पे देखने को मिलेगा? अर्जेंटीना, चिली में, ठीक है। तो अर्जेंटीना नीचे की ओर देखने को मिलेगा, चिली आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर कोटापेक्सी, ये दक्षिण अमेरिका के अंतर्गत इक्वाडोर में देखने को मिलेगा, यहाँ पे देखिए देख सकते हैं कोटापेक्सी। इसके अलावा पोपोकाटेपेटल, ये मैक्सिको में देखने को मिलेगा। तो आप मैक्सिको कहाँ पे देख सकते हैं? मैक्सिको आपको यहाँ देखने को मिलेगा। मोनोलोआ हवाई द्वीप में देखने को मिलेगा, ठीक है, ये वाला देख सकते हैं आप। उसके बाद माउंट कैमरून, ये कैमरून अफ्रीका में देखने को मिलेगा, ठीक है, ये देखिए कैमरून पर्वत में हमने अभी देखे थे। माउंट एल्ब्रस की अगर बात करें तो रॉस अंटार्कटिका के अंतर्गत ये देखने को मिलेगा नीचे की ओर, ये देखिए। इसके बाद हम देख सकते हैं माउंट एटना, ये सिसिली इटली में मिलेगा, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे इटली के अंतर्गत। उसके बाद माउंट पीली, ये मार्टिक द्वीप, मार्टिनिक द्वीप में मिलेगा। हैकला और लाकी आइसलैंड के अंतर्गत मिलेगा। इसके अलावा विसुवियस की अगर बात करें तो ये नेपल्स की खाड़ी इटली के अंतर्गत, स्ट्रॉम्बेली लिपारी द्वीप भूमध्य सागर के अंतर्गत, ये आप देख सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्राकोताओ इंडोनेशिया के अंतर्गत देखने को मिलेगा, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इंडिके, इंडिकेट करते हुए। कटमई जो है अलास्का के अंतर्गत देखने को मिलेगा। अब अलास्का कहाँ दिखेगा आपको? अलास्का यहाँ पे आप देख सकते हैं अमेरिका के ऊपरी वाले भाग में। माउंट रेनियर यूएसए के अंतर्गत देखने को मिलेगा। माउंट शास्ता भी इसी के अंतर्गत, चिम्बराजो इक्वाडोर में देखने को मिलेगा। इसके अलावा ये देख सकते हैं आप, लोकेशन देखते चलिए। फ्यूजियामा जापान में यहाँ पे देख सकते हैं। माउंट ताल फिलीपींस में, फिलीपींस कहाँ पे देखने को मिलेगा? आ, जो भारत है, भारत के साइड में हम देख सकते हैं यहाँ पे आ, जो ये इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया की साइड हमको फिलीपींस देखने को मिलेगा। माउंट पिनाटोवो ये भी फिलीपींस में, देमबंद ईरान के अंतर्गत देखने को मिलेगा। इसके अलावा हम देख सकते हैं यहाँ पे कोह सुल्तान ये भी ईरान में, माउंट पोपा ये म्यांमार बर्मा के अंतर्गत देखने को मिलेगा, भारत के साइड में जो पड़ोसी है देश उसमें। किलिमंजारो तंजानिया मतलब अफ्रीका महाद्वीप के अंतर्गत देखने को मिलेगा, ये आप देख सकते हैं। मियाना जो है फिलीपींस के अंतर्गत देखने को मिलेगा। इजाब जलाल जोकुल जो है आइसलैंड, यहाँ पे हम देख सकते हैं आइसलैंड यहाँ पे जो है देखने को मिलेगा। तो अब ये जो हमारा ज्वालामुखी, हमने बहुत सारी चीज़ें इसके अंतर्गत देखे हैं, तो एक बार हम रिकॉल कर लेते हैं हमने क्या-क्या चीज़ें देखे हैं, ताकि हमारे दिमाग में एक पिक्चर फिर से रिकॉल हो जाए। तो चलिए यहाँ देख लेते हैं हम ज्वालामुखी के बारे में। सबसे पहले हमने ज्वालामुखी के बारे में कुछ उसकी बातें जाने, उसके बाद हम क्या-क्या पदार्थ निकलते हैं उसके अंतर्गत वो हमने सारी चीज़ जाने। सात प्रकार, छः प्रकार के पदार्थ है, ज्वालामुखी बम, लैपिली, प्यूमिक, धूल या राख, लावा और पायरोक्लास्ट।
उसके बाद हमने वर्गीकरण देखे थे दो प्रकार से, सक्रियता के आधार पर और लावा के आधार पर। तो सक्रियता के आधार पर हमको देखने को मिली थी तीन प्रकार की ज्वालामुखी, कौन कौन सी? सक्रिय, सुसुप्त और मृत। उसके बाद हमने लावा के उद्भेदन के आधार पर अगर देखें तो यहाँ पे हमको चार प्रकार देखे थे, हवाईयन तुल, स्ट्रॉम्बेली तुल, बल्केनियन तुल और पीलियन तुल। नेक्स्ट हमने देखे थे ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित जो स्थल रूप है, दो प्रकार के, आंतरिक स्थल रूप और बाह्य स्थल रूप, ठीक है। उसके बाद आंतरिक स्थल रूप की अगर बात करें तो आंतरिक स्थल रूप के अंतर्गत हमको बहुत सारी जो स्थित मतलब एक प्रकार से स्थल रूप है वो देखने को मिला था, बैथोलिथ, लोपोलिथ, लेकोलिथ, फेकोलिथ, सिल और डाइक, उसके बाद स्टैक और सीट हमने देखे थे। फिर लावा का जो प्रवाह से जो है पठार बना वो भी हमने देखे यहाँ पे। इसके बाद बाह्य स्थल रूप के अंतर्गत हमको चार चीज़ें देखने को मिली थी, एक तो सिंडर या राख शंकु, लावा शंकु, मिश्रित या मिश्रित जो ज्वालामुखी शंकु है, परपोषित या आश्रित शंकु। तो इसमें हमने लावा शंकु के अंतर्गत दो चीज़ें देखे थे, अम्लीय शंकु और क्षारीय पैठिक शंकु। उसके बाद परपोषित आश्रित शंकु के अंतर्गत हमको दो चीज़ें मिली थी, क्रेटर और काल्डेरा। क्रेटर का ही बड़ा भाई काल्डेरा होता है। उसके बाद कुछ और आकृति बनती है, मतलब कुछ और जो स्थिति होती है ज्वालामुखी शांत होने के क्रम में ये बनती है, लावा डॉट, ज्वालामुखी ग्रीवा और डायट्रैम। इसके बाद हमने देखे हैं दो चीज़ें और, गीजर और धुआरे के बारे में बात किए थे। ज्वालामुखी का विश्व में वितरण देखे हैं तो चार प्रकार से विश्व वितरण है। परिप्रशांत जो प्रशांत महासागर के आसपास है जिसे रिंग ऑफ फायर बोला जाता है, मध्य महाद्वीपीय पेटी जो कि हमारा भारत भी इसी के अंतर्गत आता है, मध्य अटलांटिक मेखला तो ये देख सकते हैं अटलांटिक महासागर में, और अंतराप्लेटीय जो आंतरिक भागों में भी देख सकते हैं हम यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ हमने देखे। कुछ यहाँ पे जो है नाम हमने देखे प्रमुख जो ज्वालामुखी उनके, तो आप इनको यहाँ पे एक प्रकार से एटलस में भी देख लेंगे तो आपके दिमाग में एक अच्छी क्लियरिटी हो जाएगी। तो ये तो लेक्चर हमारा यहीं तक था, ज्वालामुखी का कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको जो लेक्चर है वो कुछ सुझाव देना है, मतलब कैसा लगा लेक्चर आपको, सुझाव कुछ आपके है तो उन सुझाव को ज़रूर एक्सेप्ट किया जाएगा। अगर कुछ प्रॉब्लम है लेक्चर में तो वो भी बताएँ ताकि उसमें सुधार किया जा सके। और लेक्चर अगर पसंद आए तो आप ज़रूर शेयर करें और लाइक करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है ये पहुंच सके। मतलब अगर काम की चीज़ है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जाना चाहिए और शिक्षा का प्रसार तो ज़रूर होना चाहिए। कुछ लोग क्या होते हैं, शेयर नहीं करते हैं। शेयर क्यों नहीं करते हैं कि वो चाहते हैं कि हम बस पढ़ें, बाकी लोग ना पढ़ें। तो ऐसा कुछ नहीं होता है, सभी पढ़ेंगे तो जिसमें देखिए जो सफल होने वाला है वो आराम से सफल होगा। ऐसा नहीं होगा कि आप शेयर नहीं करोगे तो दूसरा पढ़ेगा नहीं, दूसरा भी पढ़ लेगा, पर आपके द्वारा पढ़ेगा तो आपको भी उससे प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो ज़रूर शेयर करें और लेक्चर पसंद आया तो लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।